हेलो फ्रेंज वेल्कम बेट टो टो एगे जाने आज हम ब़नाने वाल我们 है गूझृत स्टी ट्रेडिशनल खाणडवी तो यह रोल कैसे किया जाता है कैसे इसका मतलब गार्निसिंग किया जाता है कैसे बनाई जाता है परफेक्कम विर्कृत आपके साथ अग्याफ हम बनाते ह तो आप कोई भी नाप सेट कर सकते हैं, इसी नाप से हमको आगे का मेजरमेंट लेना है, तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी जितना बेशन चान के ले लिया है, अभी इसी कटोरी से हम खट्टी वाली बटर मिल्क लेंगे, यानि कि छास लेंगे, वो हम तीन कटोरी लेंगे, वान, टू, और थ्री, तो कोई भी नाप आप इस तरह सेट कर सकते हैं, अभी हम यहाँ पर कलर के लिए चुटकी भर हल्दी एड़ करेंगे, और स्वाध अनुशार नमक एड़ करेंगे, मैंने आदा चमत जितना एड़ किया हुआ है, अभी हम इसको ब्लेंडर से ब्लेंड कर देंगे, तो यहाँ पर, आप हैंड विसकर से भी कर सकते हैं, लेकिन इसका टाइम ज्यादा लगता है, तो मैंने यहाँ पर ब्लेंडर से कर दिया है, तो यह एकदम मिक्स हो चुका है, अभी हम आगी के प्रोसेस करेंगे, तो मैंने यहाँ पर नॉन्श्टिक की कड़ा अभी गैस की फ्लेम अन करती है, और इसको स्लो गैस पर ही रखना है, तो मैंने गैस की फ्लेम एकदम स्लो कर दी है, तो अब देख सकते हैं, बिल्कुल लंस फ्री हमारा बेटर रेडी हुआ है, तो अभी जो भी बेसन नीचे रह गया है, उसको भी हम इस तरह से इसमें तो अभी बात में पक गया हूँ तो उस समय पे आपको गेस्प की फ्लैम बंद कर देने की है ठीक है तो इस तरह से हमें इसको पकाना है इसमें हमने इस्तमल किया बेसन तो बेसन को पकने में ज्यादा समय नहीं लगता है तो दो-तीन मिनिट में यह पक जाता है और खांडवी जो है वो खाने में अच्छी लगे इसके लिए हमें इसको पर्फेक्ली कुक करना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि अगर इसका कच्चा टेस्ट आएगा तो अच्छा नहीं लगेगा बेसन अगर perfectly cook नहीं होगा तो इसका कच्छा टेस्ट अच्छा नहीं आएगा क्योंकि उसमें ज्यादा मसाले नहीं पड़ते हैं यह कम ही मसाले में बनती है तो इसका proper टेस्ट यहीं आता है कि जो भी हमने च्छास या butter milk जो भी ली है वो खटी लेनी है और इसको अच्छे से कुक करना है तो यह खांडवी जो है वो नो फ्यल रेसिपी है अगर आप पहली बार भी बना रहे हो तो इसी तरह से आप बना होगे तो यह रेसिपी आपकी पर्फेक्ट बनेगी कोई प्रॉब्लेम नहीं होगा तो अभी देख सकते हो आप 2-3 मिनिट हुई है और यह मिसरन एकदम घट हो चुका है लेकिन अभी भी इसको हम दो मिनिट तक और भी पकाएंगे क्योंकि अभी आप देख सकते हैं कि यह चम्मत से चुट जा रहा है यह एक सार होना चाहिए तो अभी हम इसको दो मिनिट तक अभी लेकिन गेस की फ्लेम बिल्कुल स्लो ही रखनी है गेस की फ्लेम मीडियम भी नहीं करनी है और हाई भी नहीं करनी है अभी यह हमारा मिसरन एक सार होने लगा है तो अभी हम एक बार चेक कर लेंगे अगर आपको चेक करना हो तो इस तरह से एक प्लेट लेने लिगी है इसके उपर थोड़ा सा हम मिसरन एड़ करेंगे और इसको पतला सा इस तरह से फैला लेंगे और इसको ठंडा होने देते हैं थोड़ी देर के लिए तब तक हम इसको मिलाते ही रहेंगे गेस की फ्लेम अभी हमने off नहीं की है, on ही है और slow ही रखी है और इसको अभी इस stage पे हमें अकेला नहीं छोड़ना है अकर इससे थोड़े भी दूर जाएंगे तो यह चिपक जाएगा तो यह पर चेक करने के लिए मैंने ये प्लेट रेड़ी कर ली है ठन्डा होता है तभी हम चेक करते हैं भी मिक्स कर देते हैं और 2 मिनी तक और भी पकाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा मिसरन जो है इस तरह से रिबन के जैसे इस तरह से स्टिकी हो गया है तो अभी यह पक चुका है तो अभी हम गैस की फ्लेम बंद कर देते हैं और इसको एकदम पतला-पतला अगर आप प्लेटफॉर्म की प्लेटफॉर्म पे बीचाना प्लेट की तो इस तरह से हम और यह जो प्रोसेस आपको बहुत जल्द करनी है अगर यह मेशनरन कडाई में ही स्टिक हो गया तो फिर अच्छे से फेल नहीं पाएगा तो इस तरह से हम फटा-फट इसको फैला लेते हैं तो मैं रेडी कर देती हूं इस तरह से सारी प्लेट तो मैंने इस तरह से चार प्लेट में फैला लिया है अभी इसको कुछ देर के लिए हम ठंडा होने देते हैं ज्यादा टाइम नहीं लगेगा लेकिन 2-3 मिनित तक ठंडा होने देते हैं उसके बाद हम इसको रोल करेंगे तो चलिए यहाँ पर हमारी ठंडी हो चुकी है अभी हम इसमें कट लगाएंगे तो पहले मैंने यहाँ पर एक बीच में कट लगा दिया है और यहाँ पर इस तरह से कट लगाया है तो आपको जितनी साइज का रोल पसंद है उतनी साइज का आप कट लगा सकते हैं आप दे से इसको उठाएंगे और इस तरह से आप देख सकते है कि थाली में भी चिपका नहीं है तो इस तरह से हम उप to भड़े चोटे सारे जो अब Varna, पर यहांते हुव का जी तरह सोपुघ क secrets तो यहां पर मैंने 2 चोटी चमच आपके लगी है अभी हम इसमें एड़ करेंगे तो इसको पर चटक में डेते हैं तो यहां पर हमारी राई चटक में लगी है अभी हम इसमें एड़ करेंगे करी पत्ते तो मैंने यहां पर चार पांच करी पत्ते लिए हैं यहां पर हरी मीर्च ली है जिसको मैंने बारिक चॉप कर लिया है वो भी एड़ करेंगे और यहां पर हमने छुटकी बर हिंग ली है वह भी add करेंगे और एक चम्मा जितने white-till लिये हैं वह भी add करेंगे वह तुरंग गस्की फ्लेम बंकर देंगे क्योंकि ये उडेंगे बहुत तो गस्की फ्लेम बंकर दी है white-till add कर दिया है और ये सारा वगार जो है वह हम अभी ये प्लेट में डाल देते हैं तो यहाँ पर हमारे खांडवी का वगार हो चुका है अभी हम इसको गार्निस करेंगे तो यहाँ पर मैंने सर्विंग प्लेट में खान भी ले ली है अगर आप जो मैंने तड़का लगाया वो अगर आप सर्विंग प्लेट में लगाना चाते है तो लगा सकते है लेकिन मेरी ये प्लेट जो प्लास्टिक की थी, इसलिए मैंने पहले स्टील की प्लेट में लगाया तड़का, अभी हम इसको गनीस करेंगे, तो गनीसिंग के लिए मैंने यहापर कास्मी लाल मिर्श लिया है, वो थोड़ा सा स्प्रिंकल कर देंगे इस तरह से, इसका टेश का चीन लिया है जो भी ग्रीन श्रीफोड आता है उसका चीन लिया है इसको मैंने इस तरह से ग्रेट कर लिया है तो आईए फ्रेंड्स देखिए आप कितनी अच्छी खांडवी बनी है ये रेसिपी आप जरू ट्राई केजिएगा और मुझे कमेंट करके बताना कि आपको य रेसिपी कैसी लगी तो अगर आप ऐसे ही वीडियो देखना चाहते है तो हमारी चैनल वी आर गुजु को सब्सक्राइब करिए वीडियो को लाइक और सेर करना ना भूलिए मिलते है अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई थैंक्स पर वाचिंग